नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr Mukesh Bangar और आज मैं बताऊंगा मेरे जीवन की सबसे बड़ी खोज, जो खोल सकती है अनगिनत संभावना को। जैसे कि ये ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई है, ये जो मैटर है, एंटी मैटर है, जो पदार्थ बोलते हैं हमें इसको, ये इसका ओरिजिन क्या है, कहाँ से आया है। तो जानते हैं मेरे जीवन की सबसे बड़ी खोज क्या है। ये जो कुछ भी नहीं, जिसे हम कुछ भी नहीं, नथिंग बोलते हैं, ये है मेरे जीवन की सबसे बड़ी खोज। तो आप बोलोगे भैया ये कैसे क्या, ये जो कुछ भी नहीं है ये तो पहले से ही है, तो आपने क्या सोचा, क्या क्या खोजा, क्या ढूंढा? तो ये जो कुछ भी नहीं है इसका अस्तित्व होता है, इसका एग्जिस्टेंस होता है। ये है मेरे जीवन की खोज और इसे एक मैं छोटे से एक्सपेरिमेंट से प्रूव करूंगा। मेरे दो उंगलियों के बीच में क्या है, आप देख सकते हो, कुछ भी नहीं है। और मेरे हाथ में क्या है, ये भी कुछ भी नहीं है। लेकिन इसमें और इसमें फर्क तो दिख रहा है। इसमें कोई भी ऑब्जेक्ट जैसे कि ये गेंद नहीं बैठ सकती, इसमें कोई भी ऑब्जेक्ट जैसे कि ये गेंद नहीं बैठ सकती, मतलब कि इसका अस्तित्व नहीं है, ये शून्य के समान है। और ये जो कुछ भी नहीं है, यहाँ पे गेंद बैठ रही है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट बैठ रहा है, जैसे कि पूरा ब्रह्मांड ये कुछ भी नहीं में बैठा है, मतलब कि ये कुछ भी नहीं का अस्तित्व है, इसीलिए ये गेंद यहाँ पे बैठ रही है। ये जो खाली जगह है इसका अस्तित्व है, इसीलिए ये गेंद यहाँ पे बैठ रही है, बराबर। तो इससे क्या प्रूव होता है? इससे ये प्रूव होता है कि ये जो खाली जगह है जिसे हम कुछ भी नहीं समझते हैं, जिसे हम बोलते हैं नथिंग, इसका अस्तित्व होता है, ये Reality में एग्जिस्ट करती है। तो इससे क्या प्रूव होता है? इससे क्या आप बोलोगे भैया मान लिया ये इसका अस्तित्व होता है, और इसका क्या रिलेशन है ब्रह्मांड की उत्पत्ति से? ये जो स्टार्स है, ये जो मैटर है, एंटी मैटर है, इससे क्या रिलेशन है? तो आपको मैं एक और एक सिद्धांत बताता हूं। जिसका भी अस्तित्व होता है वो दूसरे अस्तित्व में बदलता है या बदला जा सकता है। जिसका भी अस्तित्व होता है वो दूसरे अस्तित्व में बदलता है या बदला जा सकता है। उदाहरण के तौर पे मैं एक आपको एक उदाहरण देता हूं जिससे ये चीज़ प्रूव हो जाएंगी। जैसे कि ये प्लास्टिक की बॉटल है, प्लास्टिक की बॉटल है, है मतलब इसका अस्तित्व है, एग्जिस्ट करती है। इसको पिघला के हम खिलौने भी बना सकते हैं, बॉक्सेस भी बना सकते हैं, टिफिन्स बना सकते हैं, बैग्स बना सकते हैं और कुछ चीज़ें बना सकते हैं। इससे हम और कुछ चीज़ें बना सकते हैं क्योंकि इस बॉटल का, इस प्लास्टिक का अस्तित्व है।
यानी कि जिस भी चीज़ का अस्तित्व होता है वो दूसरे अस्तित्व में बदल सकता है या बदला जा सकता है। वैसे ही ये जो कुछ भी नहीं है, जिसको मैंने अभी अभी प्रूव किया कि ये जो कुछ भी नहीं है इसका अस्तित्व होता है, और इसीलिए ये कुछ भी नहीं किसी और चीज़ में बदल सकती है या बदली जा सकती है। और इसी कुछ भी नहीं से, इसी नथिंग से ये मैटर और एंटी मैटर बना है। वही मैटर और एंटी मैटर से ये सारा विश्व, ये सारा ब्रह्मांड, ये तारे, ये प्लैनेट्स, ये सब कुछ इसी मैटर और एंटी मैटर से बने हैं। होप आपको समझ में आ गया होगा, और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और share. Thank you so much.